नमस्कार बच्चों, in this video we are going to discuss class 10th SST social science worksheet number 79। ये आपकी थर्ड ऑफ Feb 2022 की वर्कशीट रहेगी। In today's worksheet we are going to continue our third chapter of history that is nationalism in India. ये इस चैप्टर की टेंथ वर्कशीट रहेगी। इस चैप्टर में हम समझ रहे हैं कि कैसे 1915 से लेकर के 1934 के बीच में इंडियन नेशनल मूवमेंट है वो कंटिन्यू रहता है, यानी कि किस तरीके से भारत में जो लोग हैं वो अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हैं। इसकी शुरुआत हमने जब 1915 से की थी तो हमने पढ़ा था कि गांधी जी साउथ अफ्रीका से लौटे थे और उस वक्त ज़्यादा लोग उनको नहीं जानते थे, यानी गांधी जी लगभग अकेले थे। लेकिन पिछली वर्कशीट तक जब हम पहुँचे तो हमने देखा पूरा देश था, पूरे देश के जो लोग थे वो गांधी जी के साथ खड़े थे, पूरे देश के जो लोग थे वो अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे थे। ऐसा कैसे हुआ ये हम इस वर्कशीट के थ्रू समझने वाले हैं। यानी कि भारत के लोग थे उनमें जो कलेक्टिव बिलोंगिंग का जो सेंस था वो कैसे डेवलप हुआ, यानी जो नेशनल यूनिटी की हम बात करते हैं, एकता की बात करते हैं, वो एकता कैसे डेवलप हुई। वो लोग जो पहले एक दूसरे के साथ लड़ते रहते थे वो अब एक साथ लड़ रहे थे, ऐसा क्यों हुआ और उसमें भारत माता की जो तस्वीर है उसका क्या रोल था, ये हम यहाँ पर समझने वाले हैं। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। The sense of collective belonging यानी कि एक होने का भाव कहाँ से डेवलप हुआ। नेशनलिज्म, नेशनलिज्म के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। नेशनलिज्म का मतलब होता है the affection, the love towards the nation, देश के प्रति जो प्यार है, प्रेम है, लगाव है, जो एक होने का भाव है, द फीलिंग ऑफ वननेस है, वही नेशनलिज्म है। तो nationalism spread when people begin to believe that they all are the part of the same nation. कि नेशनलिज्म की शुरुआत तब होती है जब लोगों को लगता है कि हम सब एक ही देश के हिस्से हैं। जैसे अब अगर हम बात करें तो चाहे वो नॉर्थ इंडियन हो, साउथ इंडियन हो, whether they are the west Indian और द ईस्ट इंडियन, हमें लगता है ना कि वो एक है, हमें कहीं ना कहीं वो फीलिंग आती है कि हम इंडियंस हैं, पॉजिटिव वाइब्स आती है। When they discover some unity that binds them together, और ये फीलिंग तब आती है जब हम कोई एक चीज़ फाइंड आउट कर लेते हैं जिससे हमें लगे कि हम एक हैं। जैसे अभी की बात करें तो अभी तो हमारे पास इंडिया एक नेशन है, तो हमारे पास नेचुरली एक we are all are the citizen of the same country, लेकिन उस वक्त एक नेशन के रूप में देख, देश को देखना भी एक बड़ी बात थी। तो उस वक्त ऐसा क्या मिला कि जिससे कि भारतीय लोग थे वो आपस में कनेक्ट हो पाए, उनको ये फीलिंग आई कि हम सभी एक हैं, we are the brothers and sisters, we belong to the same nation. तो उसमें कई सारी चीज़ें थी जिन्होंने भारतीयों को आपस में जोड़ा। The sense of collective belonging in India came partly through the experience of united struggles, यानी कि शुरुआत इसकी हुई थी जब हमने मिलकर के स्ट्रगल स्टार्ट किया था। किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ। जब नॉर्थ इंडियन, साउथ इंडियन, चाहे वो ईस्ट वेस्ट इंडियन थे, उन्होंने मिलकर के अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़नी शुरू कर दी, क्योंकि से all the peoples were exploited by these Britishers, सभी का शोषण किया जा रहा था। तो उन्हें लगा कि क्यों ना मिलकर के लड़ा जाए, क्योंकि सबकी समस्या एक ही थी और सबका इलाज भी एक ही था कि सब मिलकर के अगर इनको भगाते हैं तभी सॉल्यूशन हो सकता है। इससे वो एक दूसरे के समस्या को समझने लग गए। और जब हम एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं तो हमेशा हम एक दूसरे के क्लोज आते हैं। So the sense of collective belonging in India that सबसे पहले अगर शुरुआत करें that begin with the experience of the united struggle, यानी कि जो संघर्ष किया गया था हमने उसके साथ इसकी शुरुआत होती है। But there were also variety of cultural process through which nationalism captured people's imagination. लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे और फैक्टर भी थे, जैसे हम सारी डिटेल में यहाँ पर डिस्कस नहीं करें। जैसे और फैक्टर्स की बात करें जिन्होंने लोगों को आ, पास में लेकर के आए, उसमें था इंग्लिश लैंग्वेज। इंग्लिश लैंग्वेज के थ्रू हम एक दूसरे की लैंग्वेज, एक दूसरे की प्रॉब्लम्स, इश्यूज, उनके व्यूज़ को ठीक से जान पाए। ऐसे जो introduction of the railways, railway को इंट्रोड्यूस किया ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सिक्सटीन ऑफ अप्रैल 1853 को, इससे भी एक दूसरे को जानने में काफ़ी मदद मिली थी, क्योंकि नॉर्थ इंडियन थे वो साउथ इंडिया जा पाए, हम ईस्ट इंडिया, वेस्ट इंडिया या सेंट्रल इंडिया, लोगों से कनेक्टिविटी हमारी बढ़ गई थी। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर थे, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज और रेलवे। इसके साथ साथ बहुत सारे कल्चरल फैक्टर्स भी थे जिन्होंने लोगों को जोड़ा। उसमें history and the fiction, folklore and songs. History and fiction का मतलब है हिस्ट्री को री इंटरप्रेट किया गया था इस पीरियड में, क्योंकि उससे पहले हाथों से लिखा जाता था और अब प्रिंटिंग प्रेस के आने के बाद द बुक्स जो थी जितनी भी थी उनको ट्रांसलेट किया गया and the history was reinterpreted की गई, और उसके थ्रू हमने जाना कि हम पहले वर्ल्ड लीडर हुआ करते थे। उसके थ्रू हमने जाना कि earlier we were under the same type of the rule, same type of the government, same type of the dynasty, उसके नीचे हम आते थे। तो उससे भी हमें एक वो फीलिंग आई कि हम कभी पहले एक रहे थे और अब भी हम एक हैं, हमारी कल्चर सेम है। Folklore and the songs, folklore songs लोक कथाएं जो होती है उनमें सुनाए जाते हैं। जैसे आजकल हम सुनते हैं ना, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, क्या जोश पैदा होता है। हमें लगता है कि हाँ जो वहाँ के लोग थे वो देश के लिए लड़े थे, हम भी लड़ सकते हैं। ऐसे ही जो माई रंग दे बसंती चोला इस टाइप के, या सारे जहाँ से हिंदुस्तान अच्छा, इस प्रकार के जो सॉन्ग थे उन्होंने भी देश के लोगों को जोड़ने में, उनको मोटिवेट करने में, उनको इनकरेज करने में, उनमें जोश भरने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। Popular prints and the symbols, popular prints थे, कुछ इमेजेस थे, कुछ सिंबल्स थे, उन्होंने भी की रोल प्ले किया था in the making of the nationalism और strengthening the nationalist movement in India. की सिंबल्स की बात करें तो जैसे uh, चरखा, like that of Indian national flag जो ट्राई कलर था, इसने देश के लोगों को जोड़ा। जब भी तिरंगे को, जब भी तिरंगा होता था इसका मतलब हम अंग्रेजों के खिलाफ खड़े थे। जहाँ पर भी हम प्रोटेस्ट कर रहे थे वहाँ पे तिरंगा सबसे ऊंचा होता था, वो हमारे फ्रीडम का एक सिंबल बन चुका था। ऐसे कुछ पॉपुलर इमेजेस की बात करें तो उसमें भारत माता की तस्वीर आती है। भारत माता की तस्वीर से हमने विजुलाइज किया था कि ये हमारा नेशन है और इसके लिए हमें लड़ना है। तो चलिए थोड़ा सा और जानते हैं about the image of Bharat Mata और कैसे इस इमेज को बनाया गया और कैसे इन्होंने लोगों को इंस्पायर किया।
Image of Bharat Mata. The identity of the nation is most often symbolised in a figure और इमेज। कि आमतौर पे किसी भी देश की आइडेंटिटी है वो एक इमेज के थ्रू ही, अ, रिप्रेजेंट की जाती है। As we have discussed in the very first chapter that, uh, Marianne के बारे में हमने पढ़ा, जर्मेनिया के बारे में पढ़ा, वो फ्रांस और जर्मनी को रिप्रेजेंट करते थे। इन द सेम वे अपने यहाँ पर भी भारत माता है, उसकी इमेज को क्रिएट किया गया and that was representing our nation. This helps create an image with which people can identify the nation, and it was in the twentieth century with the growth of the nationalism that the identity of the India came to be visually associated with the image of Bharat Mata. कि इंडिया में भी ट्वेंटीथ सेंचुरी के एंड तक आकर के भारत माता की इमेज को क्रिएट किया गया और उसी इमेज से लोग अपने आप को कनेक्ट कर पाए कि अच्छा ये हमारा देश है। अभी की बात करें तो हम गूगल निकालते हैं, इंडिया के मैप को निकालते हैं, हम समझ सकते हैं। उस वक्त समझना इतना ईजी नहीं था because at that time the internet was not there, even the print जो थे वो भी ईजिली अवेलेबल नहीं थे, कनेक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं थी। तो उस वक्त जो इंडिया की, जो भारत माता की इमेज क्रिएट की गई थी, that played very important role connecting the people with the country, लोगों के साथ जोड़ने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। The image was first created by the Bankim Chandra Chattopadhyay, उन्होंने सबसे पहले इस इमेज को बनाया था। In the eighteen seventies he wrote Vande Mataram. Eighteen, uh, eighteen seventies में उन्होंने वंदे मातरम को लिखा था, जो हमारा राष्ट्रीय गीत भी है, उसको लिखा था। And it was, uh, later included in the novel Anand Math, और बाद में ये आनंद मठ जो नॉवल है उसमें इस वंदे मातरम को इंक्लूड किया गया था और उसी में ही भारत माता की पहली इमेज बनाई गई थी आनंद मठ में। ओके, पहली जो भारत माता की इमेज थी वो इसमें इंक्लूड की गई थी। और ये स्वदेशी जो मूवमेंट था उसमें वाइडली यूज़ किया गया था, बड़े लेवल पर इस इमेज को यूज़ किया गया था। उसके बाद सेकंड जो पॉपुलर इमेज थी that was, uh, created by the Abanindranath Tagore. दूसरी जो इमेज थी जो उस टाइम में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी वो अबिन-, अबनींद्रनाथ टैगोर है, उनके द्वारा बनाई गई थी। In this painting Bharat Mata is portrayed as in the ascetic figure, she is calm, composed, divine and spiritual. ये देखिए इस तरीके से संन्यासी के रूप में भारत माता को दिखाया गया था। ये सेकंड इमेज थी, ओके, जो स्वदेशी मूवमेंट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। तो इन इमेजेस के थ्रू एक तो आस्था लोगों की जोड़ी गई थी, ओके, स्पिरिचुअल तरीके से उनको डिवाइन दिखाया गया था, देवी की तरह दिखाया गया था, तो लोग जोड़ पाए थे। दूसरा ये कि कुछ ऐसी इमेजेस भी आई थी जिनमें, अ, भारत माता को बेड़ियों से जकड़ा हुआ दिखाया गया था। इससे भी लोगों को लगा कि हमें इन बेड़ियों को तोड़ना है, आज़ाद करवाना है। तो कनेक्टिविटी को क्रिएट करने के लिए, नेशनलिज्म की फीलिंग को डेवलप करने के लिए डिफरेंट टाइप की इमेजेस है वो उस वक्त पब्लिश की गई थी। उनमें से एक और इमेज देखी यहाँ पर, ये इमेज है, ये भी उस वक्त बाद में आगे चल के ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी और बाद में अगर बात करें तो अभी यही इमेज है जिसको हम जनरली यूज़ करते हैं।
In the subsequent years the image of Bharat Mata acquired many different forms, और आने वाले टाइम में कई सारी उसकी फॉर्म चेंज हो गई थी। As it circulated in its popular prints was painted by the different artist, और अलग-अलग आर्टिस्ट हैं उन्होंने फिर इसकी इमेज, अ, जो भारत माता की इमेज है वो बनानी शुरू कर दी। Devotion to this mother figure came to be seen as the evidence of one's nationalism, और लोगों का इस, अ, तस्वीर के प्रति जो प्यार था, वो देश के प्रति जो प्यार था, लगाव था, अटैचमेंट था, उसमें देखा जाने लग गया। This figure of Bharat Mata is contrast to the one painted by the Abanindranath Tagore. और ये जो इमेज थी जो बाद में पॉपुलर हुई थी, ये अवनींद्रनाथ टैगोर की, अ, पिक्चर के बिल्कुल अपोजिट थी। यहाँ पे she is shown with the trishul standing beside a lion and an elephant, both symbols of power and authority. किसमें भारत माता को पावरफुल दिखाया गया, जिसमें लॉयन और एलिफेंट को भी साथ में दिखाया गया। तो जहाँ पर अवनींद्रनाथ टैगोर की जो इमेज थी 1905 की, उसमें हालांकि सन्यासी के रूप में दिखाया गया था, जबकि यहाँ पर पावरफुल अथॉरिटी के तौर पर दिखाया गया था। ओके, तो ये तो बात हुई कि कैसे भारत माता की इमेज है वो क्रिएट की जाती है और किस तरीके से लोग हैं खुद को अटैच कर पाते हैं इंडिया के साथ और इस इमेज के साथ। Now let's move to the question answer. Two easy question यहाँ पर हमें दिए गए जिनको हमें सॉल्व करना है, तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया, how did devotion to the image of Bharat Mata came to be seen as the evidence of one's nationalism. हमें बताना है कि कैसे भारत माता की जो तस्वीर थी उसके प्रति जो डिवोशन था वो देश के प्रति डिवोशन बन गया था। Okay, explain giving appropriate example. From the end of the twentieth century India began to be depicted by the image of Bharat Mata. यानी कि एंड ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी में अगर हम, आ, बात करें तो उस वक्त भारत को भारत माता की इमेज के द्वारा रिप्रेजेंट किया गया था। An identity was given to the country through the picture of Bharat Mata. और भारत माता की पिक्चर के थ्रू भारत को एक पहचान दे दी गई थी, उस पहचान को हर कोई महसूस कर सकता था, हर कोई देख सकता था। Now people all over the country started feeling themselves connected with the image and the country. और इसी इमेज के थ्रू लोग इमेज के साथ खुद को जोड़ पाए, क्योंकि कंक्रीट फॉर्म होनी ज़रूरी है, जो हमें दिखाई देता है उस चीज़ के साथ जोड़ना ज़्यादा आसान होता है। सो, लोगों ने खुद को इमेज के साथ जोड़ा और इमेज के साथ जोड़ने के साथ they automatically connected with the nation, वो देश के साथ जुड़ गए थे। This strengthen the mutual unity and the nationalist movement. इससे दो चीज़ों को, आ, एक तरीके से पॉजिटिव आउटकम्स आए कि लोगों में आपसी एकता बढ़ी और जो हमारा नेशनलिस्ट मूवमेंट था वो भी स्ट्रोंग हुआ क्योंकि लोग उससे ज़्यादा जुड़ने लग गए। Now let's move to the next one. Second हमारा क्वेश्चन है, who wrote the book Anand Math. हमें बताना कि आनंद मठ जो बुक है उसको किसने लिखा है। Anand Math was written by Bankim Chandra Chattopadhyay. ये बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय है, उनकी बुक है। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.